बांदा जनपद में इन दिनों जलापूर्ति होने ऐसे कई गांव और शहर के मोहल्लों में पानी को लेकर लोग हलाकान हैं। अतर्रा तहसील के पुनाहुर गांव के लोगों का कहना है कि गांव में दो साल ऐसे ही कुआं और तालाब खराब पड़े हुए हैं। किसी ने अभी तक सफाई कराने के लिए संज्ञान में नहीं लिया है। पीने के पानी के लिए बहुत बड़ी समस्या है, जहां एक ओर जिलाधिकारी कुआं की पूजा करते हैं, वहीं दूसरी ओर कोई भी ग्राम प्रधान इनके तरफ ध्यान नहीं देते। कुएं का पानी इतना गंदा है कि पीने लायक नहीं है। पीने के लिए पानी बहुत दूर ऐसे ही लाना पड़ता है। ऐसे में जिलाधिकारी को कठोर कदम उठाना चाहिए चाहिए जिससे कुआं की सफाई हो और पानी पीने लायक बने तथा कुएं तालाब की जिंदगी बचे। ऐसे में कुआं तालाब की समाप्त हो रहे हैं। अगर तालाब नहीं रहे तो जानवरों के लिए पानी नहीं मिलेगा। अनुराग तिवारी की रिपोर्ट।
चार महीने हो गए और इसका प्रधान ने अभी तक कुछ नहीं किया। तो पानी पीने के लिए कहाँ से जाते हैं आप लोग? कहाँ पे है हैंडपम्प? अच्छा, तो इस इससे आप उपयोग नहीं कर सकते पानी के लिए।
इसका पानी पीने लायक है नहीं।
अच्छा, इसमें तो पानी तो नहीं है।
पानी नहीं तो सब सूख गया पूरा।
अच्छा,
बरसात में भर जाता है तो
कितने साल से खराब है? दो साल हो गए और अभी तक कोई इसमें संज्ञान नहीं लिया गया कुएं के लिए।
अब कुआं तो कौन है तो सफाई होता है राजा प्रधान के
और राजा प्रधान ने करवाया था इसको। और इसके बाद नल वल की पानी वानी की व्यवस्था आप क्या करते हैं? हैंडपंप है यहाँ पे आसपास? अच्छा, ये पानी के लिए तालाब कब भरता है?
ये जब बरसात होती है तब भरता है।
जब बरसात होती है या इसके बाद
पानी आने की रास्ता जाम पड़ी।
पानी की जाम पड़ी है रास्ता, तो फिर जैसे इसको भरना होता है या आपको पानी पीने की व्यवस्था तो कैसे करते हैं जानवरों के लिए?
हाँ, रास्ता जाम। अब क्या करें, अब नलों से जो है इधर उधर से लाते हैं, ढो ढो के लाते हैं।
अच्छा।